नवस्कार में प्रियरंजन और आज की इस एपिसोड में अडानी समुह के वेल ट्रेंडिंग स्टॉक अडानी इंटरप्राइज़ के वारे में डिस्कसन करेंगे जो पास टू डेज में लगबग 10% की तेजी दिखाई है लोवर प्राइस से और आज हमने इस स्टॉक में एक । अडानी गोर्फमनेंट में हमने देखा कि चार सेक्टर में बरी रेली दिखेगा पीए से से यू डिफेंस रेलवे ardानी अगें एकस्पेक्ट किया रहा है कि मोदी गोष्मन्fe Wiki में आती है तो यह जो चार सेक्टर है यहाँ अगें जो ट्रेंड है वो continue होते हुए दिखेगा उसका आज हमने सबूत देखा कि कल अमीत साह ने कहा कि हम मेजरिटी में आ रहे हैं गोवर्मेंट बना रहे हैं अगर कुछ खरीदारी करनी है तो खरीद लो क्योंकि फॉर्थ जून के बाद आप रिग्रेट करोगे बजार सूट अप करते दिखेगा और कल की इस बयान के बाद आज जिस परकार में डिफेंस पी एस यू रेलवे अडानी जैसे स्टॉक्स में विल ट्रेंड दिखें वो इस बात का गवाह है किस गुवर्मेंट के आने के बाद अगेन इन सभी स्टॉक्स में रैली आते वे दिखेगी तो अडानी इंटरप्राइज़ सारे तीन लाग करोर का मार्केट कैप 96 के आसपास का प्राइस अरनी रेशियो जबकि इंडस्ट्री अडान 35 के पीई पे ही है लेकिन अडानी समू हायर वैल्यवेशन के लिए ही जाना जाता है कि हमेशा ओवर वैल्यूड के ट्रेड पे ट्रेंड होते दिखता है आज इस स्टॉक में 5% की तेजी दिखी और एक बड़ी ख़बर आई कि अडानी इंटर्प्राइजेस के द्वारा 80,000 करोर यानि 80,000 करोर इंफ्रा और एयरपोर्ट्स न्यू इनर्जी के अंदर जो है इस्पेंड किये जाएंगे कैपेक्स किये जाएंगे जिसके कारण और यह कैपेक्स जो है अगले वन येर में होने वाला है 50DMA 3,100 का है लेकिन इसने 2,800 के मेजर सपोर्ट को मल्टिपल टाइम रिटेस्ट करा है तो अवर ओल ट्रेंड अभी भी स्ट्रॉंग दिखता है और मुझे लगता है कि 2,800 के नीचे ही विक्निस आएगी इस समय बायाउन डिप्स की अपर्चुनिटी लिया जा सकता है पहला टारगेट 3,400 चुकि एक मिजर हडल है और 3,400 के उपर की विक्ली क्लोजिंग अडानी इंटरप्राइजेज को 4,200 तो 5,000 तक के पोटेंशियल टारगेट नेक्स्ट टू मन टू वन एयर के डुरेशन में दिखा सकता है तो आई ओप ये वीडियो इंफर्मिटिव रहा थैंक यू फो वाचिंग इस वीडियो